congress कमेटी के मुख्य प्रवक्ता कुलदीप सिंह पठानिया ने पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी के आह्वान पर केंद्र सरकार से गरीब व मध्य वर्गीय परिवार को राहत देने के लिए विभिन्न मांगें उठाई हैं। वीरवार को एक वीडियो संदेश जारी कर कहा कि कोविड 19 वैश्विक महामारी दौरान लगाए गए लॉकडाउन में congress पार्टी ने केंद्र सरकार का हर विषय पर साथ दिया, परंतु congress पार्टी एक सशक्त विपक्ष की भूमिका निभाते हुए गरीब व मध्य वर्गीय परिवारों की समस्याओं की तरफ भी केंद्र सरकार का ध्यान लगाना चाहती है। पठानिया ने कहा कि कर्फ्यू व लॉकडाउन के चलते वर्तमान में गरीब व मध्य वर्गीय लोग काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ झेल रहे हैं। गरीब वर्ग के लोगों को रोजगार न मिलने के कारण खाने पीने व घरों की अन्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए समस्याएं पेश आ रही हैं। लिहाजा सरकार बिना देरी देश के सभी गरीब परिवारों के बैंक खातों में दस दस हजार रुपये आर्थिक सहायता के रूप में डालें ताकि गरीब परिवार अपने परिवार के लिए खाने पीने व अन्य जरूरी की व्यवस्था कर सके। पठानिया ने कहा कि छोटे व मध्यम उद्योगों में मध्यवर्गीय परिवार के लोग कार्य करते हैं, परंतु छोटे व मध्यम उद्योग लॉकडाउन के चलते प्रभावित होने से मध्यवर्गीय परिवारों के युवाओं को रोजगार चला गया है। लिहाजा केंद्र सरकार इन उद्योगों पर पुनः स्थापित करने के लिए आर्थिक मदद करे। इसके अलावा लॉकडाउन के चलते प्रवासी मजदूरों को सबसे ज़्यादा दिक्कतें झेलनी पड़ रही हैं। रोजगार छिन गया है और उन्हें अपने घरों तक पहुंचाना भी मुश्किल है। ऐसे में सरकार प्रवासी मजदूरों को उनके घर तक पहुंचाने की उचित व्यवस्था करे। वहीं जब प्रवासी मजदूर अपने अपने प्रदेशों में पहुंच जाएं तो उन्हें रोजगार के लिए मनरेगा के तहत वर्ष में कम से कम 200 दिनों का कार्य दिया जाए। पठानिया ने कहा कि congress जनहित में केंद्र सरकार से उक्त मांगों को अविलंब पूरा करने की मांग करती है। ऐसे और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।